हेलो गाइस, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel A S smart classes में। आज के इस वीडियो में हम Science_Practice_Set का पार्ट 5 देखेंगे, जिसमें NCERT की कक्षा 6, 7, 8 के विज्ञान पर आधारित 30 मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रखे गए हैं। इससे पहले भी हम 4 पार्ट कर चुके हैं, जिसने ना देखा हो वो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाकर देख सकते हैं। वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। जिसने भी चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो कर लीजिए और साथ ही बेल आइकन भी प्रेस कर लीजिए ताकि नेक्स्ट वीडियो की अपडेट आपको टाइम पर मिलती रहे। इस वीडियो से रिलेटेड पीडीएफ प्राप्त करने के लिए ये है हमारा व्हाट्सअप नंबर, इसमें अपना नाम और नंबर लिखकर सेंड करिए, जिससे आपको हमारे व्हाट्सअप ग्रुप में ऐड कर दिया जाएगा और इससे रिलेटेड पीडीएफ आपको प्राप्त हो सकेंगे। स्टार्ट करते हैं आज का फर्स्ट क्वेश्चन। फर्स्ट क्वेश्चन है, मधुमक्खियाँ फूलों से मकरंद एकत्र कर इसे भंडारित करती हैं क्योंकि, क्यों ऐसा करती हैं? ऑप्शन नंबर फर्स्ट है, फू-, फूल और फल से मकरंद वर्ष में केवल कुछ समय ही उपलब्ध होते हैं। बी, मधुमक्खियों में अधिक खा-, शहद खाने की प्रवृत्ति होती है। सी, इनमें आलस्य की प्रवृत्ति होती है और ऐसा करने से उन्हें खाने का भंडार एकत्र होने के बाद काम नहीं करना पड़ता। डी, उपर्युक्त सभी। इसका राइट आंसर क्या होगा? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, मधुमक्खियां फूलों से मकरंद को इसलिए एक-, एकत्रित या भंडारित कर लेती हैं क्योंकि जो फूल और फल से मकरंद प्राप्त होता है वह वर्ष के केवल कुछ समय ही उपलब्ध होते हैं, जिससे उसी समय यह मकरंद को एकत्रित कर लेती हैं, जिससे वर्ष भर इसका उपयोग किया जा सके। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, प्रतिजैविक के उपचार में प्रभावी है इन्फ्लुएंजा। प्रतिजैविक किसके उपचार में प्रभावी होता है? इन्फ्लुएंजा, हेपेटाइटिस ए, डेंगू बुखार या हैजा। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, प्रतिजैविक जो होता है वह हैजा के उपचार में प्रभावी होता है। हैजा क्या है? ये एक प्रकार का संक्रामक रोग होता है जो मक्खियों द्वारा फैलता है। और ये हैजा किस जीवाणु द्वारा फैलता है? विब्रियो कॉलेरी नामक एक जीवाणु होता है, उसी के द्वारा हैजा फैलता है। इसका, जब ये बीमारी हो जाती है व्यक्ति को तो उसको प्रतिजैविक देना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, आमतौर पर खाद्य सामग्री को रखने के लिए पेट, बोतलों और जारों का प्रयोग किया जाता है। पैट का सुपरिचित पैर, पैट डॉट डॉट का सुपरिचित प्रकार है। पैट किसका सुपरिचित प्रकार है? रेयान या कृत्रिम रेशा का, पॉलीएमाइड का, पॉलिएस्टर का या एक्रिलिक का। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। ये खाद्य सामग्री, खाद्य सामग्री को रखने के लिए जो पैट या बोतलों या जारों का उपयोग किया जाता है, यह पैट किसका प्रकार होता है? यह प्रकार होता है पॉलिएस्टर का। पॉलिएस्टर का यह सुपरिचित प्रकार होता है। तो right answer option number C. Next question देखेंगे। जब धात्विक चालक में विद्युत धारा प्रवाहित होती है तो चालक में उत्पादित ऊष्मा की मात्रा इसके डॉट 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 पर निर्भर करती है। चालक की जो मात्रा होती है वह इसके किस पर निर्भर करती है? पदार्थ और मोटाई पर, पदार्थ लंबाई और मोटाई पर, पदार्थ और लंबाई पर, लंबाई और मोटाई पर। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। ऊष्मा की जो मात्रा होती है वह चालक के प्रतिरोध पर निर्भर करती है। तो किस किस पर निर्भर करेगी? पदार्थ पर, लंबाई पर और मोटाई पर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। मांसपेशियों की सुचारू क्रिया के लिए डॉट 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 खनिजों की पर्याप्त मात्रा में आवश्यकता होती है। आयोडीन, फ्लोरीन, लौह और आयोडीन, लौह एवं कैल्शियम, सोडियम एवं पोटेशियम। तो मांसपेशियों को सुचारू रूप से क्रिया के लिए किसकी आवश्यकता होगी? लौह एवं कैल्शियम की आवश्यकता होगी। तो राइट आंसर चला जाएगा ऑप्शन नंबर सी पर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। वायुमंडल में उपस्थित गैस जो पौधा घर प्रभाव का कारण है। पौधा घर प्रभाव क्या होता है? जिसे हम ग्रीन हाउस इफेक्ट बोलते हैं। तो वह उसमें कौन कौन सी गैसें उपस्थित होती हैं जो पौधा घर प्रभाव के लिए का कारण होती हैं? मीथेन, जलवाष्प, carbon dioxide, carbon dioxide, oxygen, nitrogen, carbon dioxide, sulphur dioxide, methane, nitrous oxide, oxygen या जलवाष्प। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। पौधा घर प्रभाव के लिए जो उत्तरदायी गैस होती हैं वो होती है मीथेन, कार्बन डाइऑक्साइड, जलवाष्प, नाइट्रस ऑक्साइड, ये सभी गैसें होती हैं। तो यहाँ पर तीन तीन गैसें दी गई हैं, मीथेन, जलवाष्प, कार्बन डाइऑक्साइड, नाइट्रस ऑक्साइड दी नहीं गई। तो राइट आंसर हो जाएगा option number A. Next question देखेंगे। जब कार्बन डाइऑक्साइड ताजे चूने के विलयन में से गुजरती है तो चूने का पानी दूधिया हो जाता है। चूने के पानी को का दूधियापन किसके कारण दिखाई देता है? ऑप्शन नंबर ए है विलेयशील कैल्शियम कार्बोनेट की उपस्थिति के कारण, चूने बी है चूने के पानी में चूने के कारण दूध का थक्का, सी है चूने के पानी में उपस्थित अपद्रव्यों की गंदगी के कारण, या अविलेय कैल्शियम कार्बोनेट की उपस्थिति के कारण। तो जब ताजे चूने से कार्बन डाइऑक्साइड को गुजारा जाता है तो चूने का पानी दूधिया क्यों हो जाता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर फर्स्ट, विलेयशील कैल्शियम कार्बोनेट की उपस्थिति के कारण जो चूने का पानी होता है वह दूधिया हो जाता है।
इसमें इसका राइट आंसर हो जाएगा option number A. Next question देखेंगे। निम्नलिखित में से कौन से शब्द समूह को राइजोबियम के साथ सही रूप से पहचाना जा सकता है? क्या कह रहा है यहाँ पर कि राइजोबियम के साथ सही रूप से किसे पहचाना जा सकता है? तो फर्स्ट है फलीदार पादपों की जड़ें, परजीवी, विलयशील नाइट्रोजन यौगिक। बी है फलीदार पादप, सहजीवी, तने की ग्रंथि। सी जड़ों की ग्रंथियां, घटपर्णी, नाइट्रोजन की कमी वाली मृदा। डी है नाइट्रोजन स्थिरीकरण, जड़ों की ग्रंथियां, फलीदार पादप। इसका राइट आंसर क्या होगा? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। ये जो राइजोबियम होता है ये किसके साथ सही रूप से पहचाना जा सकता है? नाइट्रोजन स्थिरीकरण के साथ, जड़ों की ग्रंथियों के साथ और फलीदार पादपों के साथ यह पहचाना जा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। खाद्य पदार्थों में अधिक मात्रा में नमक और चीनी डालकर उन्हें लंबे समय तक परिरक्षित किया जाता है। परिरक्षित मतलब उन्हें काफ़ी समय तक चलाया जाता है जिससे वो खराब ना हो। तो ऐसा इसलिए क्योंकि अधिक नमक और चीनी, ऐसा इसलिए किया जाता है क्योंकि अधिक और अधिक नमक और चीनी क्या करते हैं, तो अधिक नमक और चीनी के कारण सूक्ष्मजीवी कोशिकाएं फट जाती हैं, के कारण सूक्ष्मजीवी कोशिकाओं का आकार बदल जाता है, या खाद्य पदार्थों से पानी निकाल देते हैं, यह सूक्ष्मजीवी कोशिकाओं का द्रव्य कुंचन करते हैं। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। नमक और चीनी जो मिलाया जाता है तो उससे क्या होता है, सूक्ष्मजीवी जो कोशिकाएं होती हैं उनका द्रव्य कुंचन हो जाता है और वह उसमें वृद्धि नहीं कर पाते हैं। तो राइट आंसर हो जाएगा option number D. Next question देखेंगे। मूल गोप नहीं पाया जाता है। ऑप्शन नंबर ए है जलीय पौधे जलोद्भिद में, समोद्भिद या मेसोफाइट में, लवणोद्भिद या हेलोफाइट में, मरुस्थलीय पौधे मरुद्भिद में। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर फर्स्ट। मूल गोप या रूट कैप जलीय पौधों में नहीं पाया जाता है, तो ऑप्शन नंबर ए राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। जब एक लोहे की कील को कॉपर सल्फेट के विलयन में डुबोया जाता है तो धीरे-धीरे कॉपर सल्फेट के विलयन का रंग हल्का पड़ जाता है और लोहे की कील पर भूरे रंग की एक परत बन जाती है। यह उदाहरण है, किसका उदाहरण है यह? विघटन अभिक्रिया का, द्विस्थापन अभिक्रिया का, विस्थापन और रेडॉक्स अभिक्रिया का या संयोजन अभिक्रिया का। तो इसका राइट आंसर क्या होगा? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। यह उदाहरण है विस्थापन और रेडॉक्स अभिक्रिया का। लोहा जो होता है वह कॉपर की अपेक्षा अधिक सक्रिय होता है और जब लोहे की कील को कॉपर सल्फेट के विलयन में डुबाया जाता है तो लोहा कॉपर को कॉपर सल्फेट के विलयन से विस्थापित कर देता है।
और फिर यही जो कॉपर को विस्थापित करता है, यही भूरी परत के रूप में लोहे की कील पर जमा हो जाता है। इसे हम एक अभिक्रिया द्वारा समझते हैं कि जैसे एक अभिक्रिया दिखाई जा रही है, यफी हो गया लोहा plus C U S O four, ये हो गया कॉपर सल्फेट। जब इन दोनों को मिलाया जाता है तो क्या बनता है, बनेगा F E S O four plus C U. Copper को विस्थापित कर दिया तो बनेगा क्या, F E S O four plus C U. तो यहाँ पे क्या हो गया, विस्थापन हो रहा है और क्या हो रहा है, और इसके अतिरिक्त यहाँ पर जो यफी है, पहले वाला फेरस था, जो जब जब अभिक्रिया हुई है तो वह एफ ई एस ओ फोर में ऑक्सीकृत हो गया और जो सी यू एस ओ फोर था वह सी यू में अपचयित हो गया। तो यहाँ पर ऑक्सीकरण और अपचयन अभिक्रिया भी हो गई है, जिसके कारण जिसका और एक नाम क्या है, रेडॉक्स अभिक्रिया। ऑक्सीकरण या अपचयन अभिक्रिया हो रही है, इसी को रेडॉक्स अभिक्रिया भी कहते हैं। तो विस्थापन और रेडॉक्स अभिक्रियाएं यहाँ पर हो रही हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, घाव पर फिटकरी लगाने से रक्त स्राव रुक जाता है क्योंकि, ऑप्शन नंबर ए, फिटकरी रक्त को स्कंदित करके थक्का बना देती है, फिटकरी घाव के आसपास तापमान को कम कर देती है, फिटकरी एक पूर्तिरोधी है, या फिटकरी का टुकड़ा घाव को ढक देता है। इसका राइट आंसर क्या होगा? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, घाव पर फिटकरी लगाने से जो रक्त बह रहा होता है वह रुक जाता है। इसका क्या कारण है? फिटकरी जो होती है वह रक्त को स्कंदित करके उसका थक्का बना देती है, जिसके कारण रक्तस्राव रुक जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, विद्युत यंत्रों में बैकेलाइट का प्रयोग किया जाता है क्योंकि यह उष्मा का सुचालक है, उष्मा का कुचालक है, विद्युत का कुचालक है या थर्मोप्लास्टिक है। तो ये जो बैकेलाइट होता है, ये एक वीडियो में आपको और बताया गया था बैकेलाइट क्या होता है। तो जो बैकेलाइट होता है वह एक थर्मोप्लास्टिक होता है, किंतु इसका प्रयोग विद्युत यंत्रों में इसलिए होता है क्योंकि यह विद्युत का कुचालक होता है। तो यहाँ पे इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी, विद्युत का कुचालक होता है, इसीलिए इसका उपयोग विद्युत उपकरणों में किया जाता है और यह एक थर्मोप्लास्टिक होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, घरों में प्रकाश स्रोत के रूप में एलईडी तथा सीएफएल दोनों का आमतौर पर प्रयोग किया जाता है, निम्न में से कौन सा कथन सही है? ऑप्शन नंबर ए है, एलईडी बेहतर अधिक अच्छा है क्योंकि सीएफएल में विषैले पदार्थ हैं, दोनों ही ए, दोनों एक ही समान अच्छे हैं, दोनों में से कोई अच्छा नहीं क्योंकि दोनों में विषैले पदार्थ होते हैं, सीएफएल बेहतर है क्योंकि एलईडी में विषैले पदार्थ होते हैं। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। एलईडी जो होता है वह बेहतर अधिक अच्छा होता है क्योंकि सीएफएल में विषैले पदार्थ होते हैं, इसीलिए एलईडी को ज़्यादा अच्छा माना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। ग्रीन हाउस प्रभाव जिससे वायुमंडलीय तापमान बढ़ रहा है का मुख्य कारण है। क्या है इसका ग्रीन हाउस प्रभाव का मुख्य कारण? नाइट्रोजन, कार्बन डाइऑक्साइड, सल्फर या ऑक्सीजन। इसका राइट आंसर क्या होगा? ये तो आप सब लोगों को पता भी होगा। इसका राइट आंसर हो जाएगा option number B. Green house प्रभाव का जो प्रमुख कारण है वह है कार्बन डाइऑक्साइड गैस, जि, जिसके कारण वायुमंडल का तापमान बढ़ रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। हार्मोन एड्रेनिल क्या होता है? Hormone adrenaline option number first, जब कोई गुस्से में होता है या चिंतित होता है तो ये तनाव के स्तर के समंजन समंजन में शरीर की सहायता करता है, लंबाई नियंत्रण में सहायता करता है, शरीर के विद्युत अपघट्यों के संतुलन पर नियंत्रण रखने में सहायता करता है या रक्त शर्करा के स्तर के नियंत्रण में सहायक होता है। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर फर्स्ट। ये जो एड्रीनल हार्मोन हो एड्रीनलिन हार्मोन होता है ये एड्रीनल नामक ग्रंथि से स्रावित होता है और यह व्यक्ति के हृदय की धड़कन को बढ़ाता है। तो इसका राइट आंसर क्या होगा? जब कोई बहुत गुस्से में होता है या चिंतित होता है तो यह तनाव के स्तर को समंजन में शरीर की सहायता करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। यदि किसी द्रव पर दाब बढ़ता है तो उसका क्वथनांक बढ़ता है, परिवर्तित नहीं होता, पहले घटता है और फिर बढ़ता है या घटता है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर, इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, बढ़ता है। जब किसी द्रव पर दाब बढ़ाया जाता है तो उसका क्वथनांक जो होता है वह बढ़ता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। मनुष्य का अंगूठा बाकी अंगुलियों की अपेक्षा अधिक स्वतंत्रता से गति करता है क्योंकि इसमें उपस्थित होती है ग्लाइडिंग संधि, हिंज संधि, सैंडल संधि या धुराग्र संधि। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, डी नहीं सी। मनुष्य का जो अंगूठा होता है वह बाकी अंगुलियों की अपेक्षा अधिक गति से अधिक स्वतंत्रता से गति करता है। तो इसमें कौन सी संधि उपस्थित होती है? सैडल संधि उपस्थित होती है। Right answer option number C. Next question देखेंगे। अधातु ऑक्साइड प्रकृति में क्षारीय होते हैं, प्रकृति में उभयधर्मी होते हैं, लाल लिटमस पत्र को नीला कर देते हैं, प्रकृति में अम्लीय होते हैं। तो इसका राइट आंसर क्या होगा? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर फोर, अधातु जो ऑक्साइड जो होते हैं वह प्रकृति में अम्लीय होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। एक डॉक्टर अति अम्लता का उपचार करने के लिए एक दवाई देता है। इस दवाई के मुख्य संघटक हैं M G C L two, C A C O three, N A two C O three या ए एल ओ एच का होल थ्राइस। इसका राइट आंसर क्या होगा? इसका राइट आंसर होगा option number B, C A C O three. इसी को कैल्शियम कार्बोनेट भी कहते हैं। कि जब किसी व्यक्ति को अति अम्लता हो जाती है तो उसे डॉक्टर कौन सी दवा देता है? सी ए सी ओ थ्री देता है, जिससे वो अम्ल को उदासीन कर दे और उसकी अति अम्लता ख़त्म हो जाए। इसके अलावा भी और कई दवाइयाँ दी जाती हैं, जैसे सोडियम बाइकार्बोनेट होता है, मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड होता है, मैग्नीशियम कार्बोनेट होता है। ऐसे ही कई दवाइयाँ इसके अलावा भी दी जाती हैं, लेकिन जो ये सी ए सी ओ थ्री होता है इसका उपयोग बहुलता से किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। एक पाँच ग्राम भार वाले पंख और दस ग्राम भार वाली कील दोनों में समान गतिज ऊर्जा है। दोनों वस्तुओं के संवेग के बारे में निम्न में से कौन सा कथन सही है? तो इसे हम खुद से देखते हैं कि कौन सा सही होगा। एक पाँच ग्राम भार वाला है और एक दस ग्राम भार वाला है, दोनों की गतिज ऊर्जा क्या है? समान है। गतिज ऊर्जा को हम के से प्रदर्शित करते हैं, काइनेटिक एनर्जी। तो के बराबर होता है अंडर रूट टू एम के। इसे ऐसे निकाल सकते हैं जैसे होता है के बराबर नहीं, यहाँ पे पी बराबर होगा, संवेग बराबर अंडर रूट टू एम के। तो इसे हम ऐसे निकाल सकते हैं, जो गतिज ऊर्जा का एक सूत्र होता है के बराबर P square by two M, तो इस उसी को हम इधर उधर करके ये फार्मूला आ जाएगा पी संवेग बराबर अंडर रूट टू एम के। अब इसमें जब हम पाँच ग्राम रखेंगे तो संवेग बराबर कितना आएगा? P equal under root two into five gram into K, तो आ जाएगा अंडर रूट टेन के। तो फाइव ग्राम में अंडर रूट टेन के आया और जब टेन ग्राम रखेंगे तो कितना आएगा? P equal under root two into ten K, तो यहाँ पे आ जाएगा अंडर रूट ट्वेंटी के। अब इसमें आया अंडर रूट ट्वेंटी के और फाइव ग्राम में आया था टेन के। अब इसमें से कौन सा बड़ा होगा? तो इसमें से बड़ा होगा अंडर रूट ट्वेंटी के। तो इसमें क्या आ जाएगा? ऑप्शन नंबर फर्स्ट है भारी वस्तु में अधिक संवेग होगा, दोनों वस्तु में बराबर संवेग होगा, दो वस्तुओं के संवेग की तुलना करना संभव नहीं है, हल्की वस्तु में अधिक संवेग होगा। अब हल्की वस्तु तो पाँच ग्राम वाली थी और भारी वस्तु बीस ग्राम वाली थी। पाँच ग्राम वाली में संवेग आया था अंडर रूट टेन के और दस ग्राम वाली में संवेग आया था अंडर रूट ट्वेंटी के। तो राइट आंसर कौन सा हो जाएगा? भारी वस्तुएँ जो होगी उसमें संवेग अधिक होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे।
खाद्य पदार्थों के डिब्बों की आंतरिक सतह टिन से पुती होती है, ना कि जस्ते से, क्योंकि ऐसा क्यों होता है? जस्ता टिन से अधिक क्रियाशील होता है, जस्ते की गलनांक टिन से अधिक होता है, या जस्ता टिन से कम क्रियाशील होता है, या जस्ता टिन से महँगा होता है। ऐसा क्यों होता है? ऐसा इसलिए होता है क्योंकि जस्ता जो होता है वह टिन की अपेक्षा अधिक क्रियाशील होता है, इसीलिए खाने के डिब्बों की अंदरूनी सतह पर टिन का लेपन किया जाता है, जस्ते का नहीं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। हरे पौधे दिन के समय कार्बन डाइऑक्साइड के बजाय वायुमंडल में ऑक्सीजन छोड़ते प्रतीत होते हैं, क्योंकि ऐसा क्यों होता है? ऑप्शन नंबर फर्स्ट है, हरे पौधे केवल रात के समय श्वसन करते हैं। ऐसा बिल्कुल नहीं होता, क्योंकि पौधे दिन और रात दोनों समय श्वसन करते हैं। प्रत्येक सजीव वस्तु दिन और रात दोनों समय श्वसन करती है, तो ये पहले ही कट जाएगा। बी है, हरे पौधे दिन के समय श्वसन करते हैं पर रात के समय प्रकाश संश्लेषण करते हैं। ये भी गलत है क्योंकि रात के समय नहीं बल्कि दिन के समय प्रकाश संश्लेषण करते हैं। सी है, दिन के समय प्रकाश संश्लेषण की दर श्वसन की दर से अधिक होती है। और डी है, हरे पौधे रात के समय श्वसन नहीं करते हैं, ये भी कट जाएगा। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, दिन के समय हरे पौधे प्रकाश संश्लेषण करते हैं और प्रकाश संश्लेषण की क्रिया में ऑक्सीजन मुक्त होती है। प्रकाश संश्लेषण की क्रिया में जो ऑक्सीजन मुक्त होती है वह पौधे जितना श्वसन में ऑक्सीजन लेते हैं उससे कहीं ज़्यादा होती है। तो इसीलिए पौधे जो होते हैं वह दिन के समय कार्बन डाइऑक्साइड के बजाय वायुमंडल में ऑक्सीजन छोड़ते प्रतीत होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। पानी के अंदर वायु का बुलबुला डॉट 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 की तरह कार्य करता है। किसकी तरह कार्य करता है? उत्तल लेंस, समतल उत्तल लेंस, अवतल दर्पण या अवतल लेंस। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, पानी के अंदर वायु का जो बुलबुला होता है वह उत्तल लेंस की तरह कार्य करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। पौधे की चालनी नलिका कोशिकाओं और स्तनधारियों की लाल रक्त कोशिकाओं की संरचना में एक विशेष समानता होती है। कौन सी विशेष समानता होती है दोनों में? हरित लवक की अनुपस्थिति होती है, कोशिका भित्ति की अनुपस्थिति होती है, हीमोग्लोबिन की अनुपस्थिति होती है या केंद्रक की अनुपस्थिति होती है। तो पौधों की चालनी नलिका कोशिकाओं और स्तनधारियों की लाल रक्त कोशिकाओं में जो समानता होती है वह होती है दोनों में ही केंद्रक की अनुपस्थिति होती है। तो right answer option number D. Next question देखेंगे। सल्फ्यूरिक अम्ल को तनु बनाने के लिए अम्ल को पानी में डालने की सलाह दी जाती है, क्योंकि ऐसा क्यों किया जाता है? अम्ल कांच के बर्तन को तोड़ सकता है, अम्ल को तनु बनाने की प्रक्रिया अधिक ऊष्मा क्षेपी होती है, अम्ल को तनु बनाने की प्रक्रिया अत्यधिक ऊष्मा शोषी होती है, या अम्ल को पानी की ओर गहरा आकर्षण होता है।
तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। सल्फ्यूरिक अम्ल को तनु बनाने के लिए अम्ल को पानी में डालने की सलाह इसलिए दी जाती है क्योंकि अम्ल को तनु बनाने की प्रक्रिया अत्यधिक ऊष्मा क्षेपी होती है। यही कारण है कि जब उसको तनु बनाते समय जल में बूंद बूंद करके अम्ल मिलाने की सलाह दी जाती है, मतलब इकट्ठे नहीं बल्कि बूंद बूंद करके डालने की सलाह दी जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। जिस विलयन में कोई पदार्थ एक सीमा के बाद और अधिक घोला ना जा सके, ऐसा विलयन निम्नलिखित में से क्या कहलाता है? संतृप्त विलयन, असंतृप्त विलयन, कोलाइडी विलयन या जेल? इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ए। क्या कह रहा है यहाँ पर कि एक विलयन है जिसमें कोई पदार्थ हमने घोल दिया, लेकिन एक सीमा ऐसी आ गई जहाँ से और ज़्यादा पदार्थ उसमें घोला नहीं जा सकता। तो जब किसी विलयन में पदार्थ की पूर्ण मात्रा घोल दी जाती है, जितना उस जितना उसमें घोला जा सकता है, तो वह होता है संतृप्त विलयन। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। किसी पदार्थ के विलयन को गर्म करने पर उसकी विलेयता पर निम्नलिखित में से क्या प्रभाव पड़ता है? बढ़ती है, घटती है, स्थिर रहती है, इनमें से कोई नहीं। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। जब किसी पदार्थ के जब किसी पदार्थ को किसी विलयन में हम घोल रहे हैं और उसमें घुलने घुलना वह बंद हो गया, तो अगर हम उसे गर्म करेंगे तो उसमें और ज़्यादा उस पदार्थ को हम घोल सकते हैं, तो उसकी विलेयता की मात्रा क्या हो जाती है? बढ़ जाती है, वह अपने अंदर और पदार्थ को घोल सकता है। तो ऑप्शन नंबर ए राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। औजारों में लोहे के फलक के बने वलय में लकड़ी का हत्था लगाने के लिए फलक के वलय वाले हिस्से को गर्म किया जाता है। गर्म करने से वलय में निम्नलिखित में से क्या परिवर्तन होता है? उसका आकार छोटा हो जाता है, उसका आकार बड़ा हो जाता है, उसके आकार में कोई परिवर्तन नहीं होता, इनमें से कोई नहीं। तो गर्म करने पर वलय में जो परिवर्तन होता है वह होता है कि वलय का आकार बड़ा हो जाता है और उसे लकड़ी के हत्थे में आसानी से फिट कर दिया जाता है। जब वह ठंडा होता है तो स्वयं अपने आकार में आ जाता है और उसमें आराम से फिट हो जाता है। तो right answer option number B. Next question देखेंगे। निम्न में से कौन सा एक जड़ नहीं है? गाजर, मूली, आलू, शलजम। गाजर भी जड़ है, मूली भी जड़ है और शलजम भी जड़ है, ये तीनों ही जड़ें हैं। लेकिन जो आलू होता है ये जड़ नहीं बल्कि तना होता है। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। आज के तीस क्वेश्चन कंप्लीट होते हैं। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर दें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे। Thank you so much guys.